हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Haresh classes पर। जैसा कि हम लोग complex सेंटेंस का अध्ययन कर रहे हैं, तो आज हम इसके अंतर्गत noun clause को डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम complex सेंटेंस को आपके समक्ष डिस्कस कर चुके हैं कि complex सेंटेंस क्या होता है, प्रिंसिपल क्लॉज क्या होता है और सबऑर्डिनेट क्लॉज क्या होता है और सबऑर्डिनेट क्लॉज कितने प्रकार के होते हैं। तो आज हम noun clause को अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। तो noun clause होता क्या है, पहला क्वेश्चन हम लोगों के समक्ष ये है। तो आप कह सकते हैं a subordinate clause which functions as a noun is called noun clause. एक उप प्रधान उपवाक्य जो एक नाउन की तरह फंक्शन करता है उसे हम noun clause कहते हैं। यानी कि जब हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज एक नाउन की तरह कार्य करे उसे हम noun clause कहेंगे। अब साथियों, जो नाउन है जितने प्रकार से कार्य करेगा ठीक उतने ही प्रकार से हमारा noun clause भी कार्य करेगा। तो क्वेश्चन आपके समक्ष ये बनता है, how many kinds of a noun clause function. एक noun clause कितने प्रकार से फंक्शन करता है, तो आपका आंसर होना चाहिए पाँच प्रकार से। क्या आंसर होगा आपका? पाँच प्रकार से। अब वो पाँच प्रकार कौन-कौन से हैं? पहला है आपका सब्जेक्ट टू अ वर्ब, यानी कि एक क्रिया के कर्ता के रूप में, एक क्रिया के कर्ता के रूप में। दूसरे प्रकार से आपका नाउन कार्य करता है ऑब्जेक्ट टू अ वर्ब, यानी कि एक क्रिया के ऑब्जेक्ट के रूप में। नाउन क्रिया के सब्जेक्ट के रूप में कार्य करता है, क्रिया के ऑब्जेक्ट के रूप में कार्य करता है। और तीसरा है आपका ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन, यानी कि एक प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में, और उसे आप कहते हैं प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट। तीसरा है आपका कॉम्प्लीमेंट टू अ वर्ब, यानी कि एक क्रिया के पूरक के रूप में। नाउन किसकी तरह भी कार्य करता है? एक क्रिया के पूरक के रूप में भी कार्य करता है। और थर्ड, फिफ्थ है आपका case in opposition to a noun और प्रोनाउन, यानी कि जो नाउन है वह एक केस इन अपोजिशन में भी कार्य करता है।
तो आइए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से इसे। तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएं कि जो नाउन है वो पांच प्रकार से कार्य करता है, ठीक उसी प्रकार से noun clause भी पांच प्रकार से कार्य करता है। अब वो कौन-कौन से हैं एक बार मेरे साथ दोहराइएगा। Subject to a verb, object to a verb, object to a preposition, complement to a verb, case in apposition to noun और प्रोनाउन। तो आइए देखते हैं पहले हम एक क्रिया के सब्जेक्ट के रूप में। Rahul is a good boy, Rahul एक अच्छा लड़का है। तो यहाँ इज की बात करें तो ये अपने आप में एक वर्ब है और राहुल अपने आप में एक नाउन है। तो साथियों यहाँ राहुल की बात करें तो यह इस वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में आया है, इसीलिए इसे हम कहेंगे सब्जेक्ट टू अ वर्ब, यानी एक क्रिया के सब्जेक्ट के रूप में। बिल्कुल पांच एग्जाम्पल लेंगे, उसी प्रकार से क्लियर करेंगे। अब ये आप क्लॉज के रूप में आप इसे लिख सकते हैं, that Rahul is a good boy, कि राहुल एक अच्छा लड़का है, is known to everyone, इस बात को हर कोई जानता है। तो यहाँ अगर आप देखें एक क्लॉज ये है अपने आप में और एक क्लॉज ये है, क्योंकि एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा क्लॉज हो सकते हैं, लेकिन एक क्लॉज में केवल एक ही सेंटेंस होगा। तो यहाँ देखा जाए तो ये जो अपने आप में वर्ब है और यह अपने आप में जो क्लॉज है ये अपने आप में एक सब्जेक्ट के रूप में कार्य कर रहा है। किसके रूप में कार्य कर रहा है? सब्जेक्ट के में। तो इसीलिए हम इसे कह सकते हैं सब्जेक्ट टू अ वर्ब। लेकिन यहाँ ये केवल एक नाउन के रूप में था, लेकिन यहाँ ये पूरे का पूरे एक क्लॉज के रूप में है और ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है पूरा, और ये अपने आप में एक प्रिंसिपल क्लॉज है। आगे देखिए, देखो समझाना मेरा फर्ज है, अच्छे से आपको जानना है। एवरीवन नोज राहुल, प्रत्येक व्यक्ति राहुल को जानता है। तो अगर हम बात करें यहाँ नोज अपने आप में वर्ब है और राहुल इसका क्या है? ऑब्जेक्ट। तो आप ये भी कह सकते हैं राहुल अपने आप में नाउन है, लेकिन किसके रूप में प्रयोग हुआ है? नो जो वर्ब है इसके ऑब्जेक्ट के रूप में। तो इसे हम कह सकते हैं क्या? ऑब्जेक्ट टू अ वर्ब, यानी एक क्रिया के ऑब्जेक्ट के रूप में। ये आप एग्जाम्पल ले सकते हैं किसके रूप में? एक क्लॉज के रूप में। एवरीवन नोज, प्रत्येक व्यक्ति जानता है, that Rahul is a good student, कि राहुल एक अच्छा छात्र है। तो बात करें साथियों, नोज यहाँ वर्ब है और यह पूरे का पूरा क्लॉज एक noun clause के रूप में प्रयोग हुआ है, क्योंकि नाउन को आप कैसे पहचानते हैं? आपको व्हाट का रिप्लाई मिलना चाहिए, यानी कि क्या का, आपको हु का रिप्लाई मिलना चाहिए, यानी कि कौन का, या फिर मैं बात करूँ आपको होम का रिप्लाई मिलना चाहिए साथियों, किसका? होम का, जैसे हम हिंदी में कहते हैं किसे। इनका रिप्लाई होगा वो अपने आप में क्या कहलाएगा? नाउन कहलाएगा। तो यहाँ भी आप क्वेश्चन कीजिए, एवरीवन नोज what, प्रत्येक व्यक्ति क्या जानता है? तो आप कहेंगे सर कि राहुल एक अच्छा छात्र है। तो ये क्या का रिप्लाई है? तो इसीलिए ये पूरा का पूरा क्या कहलाएगा आपका? noun clause कहलाएगा। आगे देखिए, I do not believe in God, मैं भगवान में विश्वास नहीं करता हूँ। तो साथियों अगर देखें, इन अपने आप में यहाँ एक प्रीपोजिशन के रूप में आया हुआ है, क्योंकि प्रीपोजिशन अपने आप में एक रिलेटिंग वर्ड होता है। क्या होता है? रिलेटिंग वर्ड, जो अपने से पहले आए हुए शब्द को बाद वाले शब्द से क्या करता है? रिलेट करता है, इसीलिए हम इसे रिलेटिंग वर्ड कहते हैं। तो यहाँ जो देखा जाए, इन जो है वह बिलीव को गॉड से रिलेट कर, रिलेट कर रहा है, इसीलिए इन यहाँ क्या है? प्रीपोजिशन। लेकिन गॉड किसके रूप में आया हुआ है? एक नाउन के रूप में, आप जानते हैं प्रॉपर नाउन है, लेकिन यह ऑब्जेक्ट है किसका? तो आप कहेंगे सर प्रीपोजिशन इनका। तो इसीलिए हम गॉड को प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट। तो यहाँ हमने किसके रूप में देखा? ऑब्जेक्ट हुआ प्रीपोजिशन, यानी कि एक प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट में, ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग हुआ है आपका क्या? गॉड नामक नाउन। बात क्लियर है? पहले हमने देखा था यहाँ एक क्रिया के सब्जेक्ट के रूप में, फिर हमने देखा एक क्रिया के ऑब्जेक्ट के रूप में, फिर हमने देखा एक प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में। अब इसे हम क्लॉज में भी देख लेते हैं। I do not believe, मैं विश्वास नहीं करता हूँ, इन what, जो कुछ राहुल सेज, यानी कि राहुल कहता है। तो यहाँ ये इन अपने आप में है क्या? प्रीपोजिशन, मैं किसमें विश्वास नहीं करता हूँ? तो आप कहेंगे सर जो कुछ राहुल कहता है। तो ये अपने आप में एक noun clause है, लेकिन ये किसके रूप में आया है? एक प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में। तो इसीलिए लिखा था ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन। तीनों चीज़ें क्लियर हुई। उसके बाद Sachin is a player, Sachin एक खिलाड़ी है। तो साथियों इज यहाँ एक वर्ब है और प्लेयर अपने आप में यहाँ एक नाउन है, क्योंकि जानते हैं आप जो भी हमारी वर्ब है, यहाँ मैं समझा देता हूँ आपको, जो भी वर्ब है खासकर एक्शन वर्ब, अगर उनमें हम ई आर या ओ आर सुफिक्स कर दें, यानी कि प्रत्यय लगा दें, तो वो कॉमन नाउन बनता है। क्या बनता है साथियों? कॉमन नाउन। जैसे कि आपकी वर्ब है प्ले, अब प्ले माने खेलना होता है, जैसे ही आपने इसमें ई आर सुफिक्स किया यानी कि जैसे ही आपने ई आर सुफिक्स किया तो ये बन गया प्लेयर यानी कि खिलाड़ी। और ये कॉमन नाउन है क्योंकि इसका सिंगुलर और प्लूरल दोनों बना सकते हैं। प्लेयर सिंगुलर है, प्लेयर्स प्लूरल है। जैसे और भी देखें सिंग, तो आप कहेंगे सर ये वर्ब है, लेकिन जैसे ही आप इसमें क्या लगा दें ई आर, तो ये क्या बन गया आपका कॉमन नाउन। बात क्लियर है। जैसे कि आपका टीच हो गया, हम अपने ऊपर ही एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो टीच माने क्या होता है, पढ़ाना, लेकिन टीचर से क्या बन गया ये कॉमन नाउन, टीचर हो गया। जैसे कि एक्ट माने क्या होता है, कार्य करना, लेकिन जैसे ही आप इसमें ओवर लगाते हैं एक्टर हो जाएगा, अभिनेता जिसे आप कहते हैं। इसी प्रकार से आपके ऊपर एक एग्जाम्पल है, जैसे कि रीड माने क्या होता है, तो आप कहेंगे सर पढ़ना, लेकिन ई आर लगा दो तो रीडर, पाठक यानी कि पढ़ने वाला। बात क्लियर है। तो ये मैं समझाना चाह रहा हूँ कि यहाँ ये किसके रूप में आया है, एक नाउन के रूप में। ये जी यहाँ क्या है, एक लिंकिंग वर्ब। तो आप कह सकते हैं कि लिंकिंग वर्ब के बाद में हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है। क्या आता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। और कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट केवल तीन ही बन सकते हैं, एक नाउन बनेगा, एक प्रोनाउन बनेगा और तीसरा बनेगा आपका एडजेक्टिव। क्या बनेगा, एडजेक्टिव। प्रोनाउन हमेशा सब्जेक्टिव केस में लिखा जाता है। आप दूसरे शब्दों में ऐसे भी लिख सकते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को, ऑब्जेक्ट की जगह लिखा हुआ शब्द, ऑब्जेक्ट की जगह लिखा हुआ शब्द सब्जेक्ट के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता है तो उसे हम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। आप ऐसे भी पहचान सकते हैं, एज को यहाँ से हटा दीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं है जो सचिन है वही क्या है, खिलाड़ी है, तो आप कहेंगे बिल्कुल सर। तो आप ऐसे भी पहचान सकते हैं जो वर्ब होती है लिंकिंग वर्ब, वह सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को जोड़ने का कार्य करती है। तो आप कहेंगे सर यहाँ ये किसके रूप में आया है, एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के रूप में। किसके रूप में आया है, यानी कि कॉम्प्लीमेंट टू अ वर्ब, एक क्रिया के कॉम्प्लीमेंट यानी कि पूरक के रूप में। एज क्या थी आपकी वर्ब और प्लेयर क्या है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, अब एग्जाम्पल क्लॉज के रूप में ले लीजिए। The reason of Rahul's success in the examination is that he is careful. तो साथ ही यहाँ तक आपका एक प्रिंसिपल क्लॉज है और यहाँ देख सकते हैं that he is careful, वह क्या है, सावधान है यानी कि सतर्क है। तो इज अपने आप में एक लिंकिंग वर्ब है, उसके कॉम्प्लीमेंट के रूप में ये आपका noun clause का प्रयोग हुआ है। आगे देखिए, Ram comma my teacher lives in Agra. तो साथियों डबल कॉमा के अंदर जब हम रखते हैं तो वो आपका क्या कहलाएगा, केस इन अपोजिशन। तो यहाँ अपोजिशन के रूप में आया हुआ है ये टीचर, देखिए कॉमन नाउन है, ये मैंने आपको बताया। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं एक क्लॉज के रूप में भी our hope that he will come is wrong, यानी कि हमारी उम्मीद कि वह आएगा गलत है। तो यहाँ भी ये किसमें लिखा हुआ है, इन अपोजिशन में लिखा हुआ है। तो आप कह सकते हैं क्या, Case in apposition to a noun और प्रोनाउन, यानी कि एक नाउन अथवा प्रोनाउन के बगल में। तो यहाँ आप देखेंगे ध्यान से तो आपको पता चलेगा अवर होप, यहाँ होप अपने आप में एक नाउन की तरह है, क्योंकि इससे पहले ये पजेसिव एडजेक्टिव है और पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में आपको नाउन लिखना कंपलसरी है। तो यह एक नाउन के किसके रूप में आया है, केस इन अपोजिशन के रूप में आया है। तो इस प्रकार से मैं एक बार फिर एक्सप्लेन कर देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम एक noun clause का प्रयोग करके किस प्रकार से एक complex सेंटेंस बनाएंगे इसका डिस्कस करेंगे। लेकिन थोड़ा सा रिवाइज मैं आपको करा देता हूँ, शायद अगर आप पहली बार पढ़ें तो दिक्कत हो सकती है। आपसे पूछे कोई कि noun clause क्या होता है तो आप फटाक से आंसर देंगे, जब सबॉर्डिनेट क्लॉज एक नाउन की तरह कार्य करता है तब हम उसे noun clause कहते हैं। इंग्लिश में चाहें तो आप इंग्लिश में कह सकते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि जो noun clause है वह कितने प्रकार से फंक्शन करता है, तो आप कहेंगे जितने प्रकार से नाउन फंक्शन करता है ठीक उतने ही प्रकार से हमारा noun clause भी फंक्शन करता है। तो नाउन कितने प्रकार से फंक्शन करता है, तो आपका आंसर होना चाहिए पांच प्रकार से। तो noun clause भी कितने प्रकार से फंक्शन करेगा, पांच से। कैसे याद रखेंगे, subject to subject to a verb यानी कि एक क्रिया के कर्ता के रूप में, ऑब्जेक्ट टू अ वर्ब एक क्रिया के ऑब्जेक्ट यानी कि कर्म के रूप में, ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन एक प्रपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में जिसे हम प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट भी कहते हैं। अगला है कॉम्प्लीमेंट टू अ वर्ब यानी कि एक वर्ब के पूरक के रूप में जिसे हम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं। Case in apposition to a noun और प्रोनाउन यानी कि एक नाउन अथवा प्रोनाउन के बगल में, अपोजिशन का मतलब मैं आपको बता चुका हूं बगल में। अब ये एग्जाम्पल हैं आपके, आसानी से मेहनत कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो बहुत ज़बरदस्त होगी जिसमें मैं आपको बहुत आसान तरीके से एक complex सेंटेंस बनाना सिखा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.